Welcome viewers, आज के स्वीडियो में हम सीखने वाले हैं, मौस्वोस के बारे में कुछ basics, कि कब उगता है, कैसे उगता है, कैसे उगाएं, कुछ basic सीखने वाले हैं, फिर कटिंग से उगानों, हम उसे part two में सीखेंगे, part one है, तो चलिए, start करते हैं, ये video, आज के स्वीडियो में हम सीख वाले हैं मौस्रोस के बारे में सो वेलकम वीवास तुमा यूटब चानल अमग वर्वास प्लांट लेक्स गो सब्सक्राइब देखिए यह हैं मौस्रोस का ब्लांट यह आपको बता वहाँ और यह आपको बता जीता हूं इसकी बैसिक्स चलिए दुबारा चलते हैं हमारे स्टूडियो में सो व्यूवर्स वेलकम अगेन इन स्टूडियो तो नाव सम बैसिक्स आर जो हमारा मौस्रोस का एक पौदा है यह धूप में अच्छे से खिलता है जैसे कभी धूप ना हो तो कम खिलता है अभी जैसे मैंने इसको फोड़े जरके एक पर बस भार निकाला था यह आप अच्छे से देख पाएं क्योंकि धूप में आप अच्छे से देख नहीं पाते इसलिए मैंने एक पर बस भार निकाला था जो कि यह काफी सुंदर था और इसकी सुंदर था बहुत शांदार होती है और दोब में खुलता है जैसे मियन आपको बतायाacz जागा शाम को जैसे इसके फुटबंड कर मोहने लग जाता onlar रग जाते अयुद हो इसमें थज़ड़ा कम खिलता हे साथी साथ में घरमियों के मोहने बहुत पहुत असान है और साथी साथ में आपको पता दूंग कि यह पहुत अच्छी खुश्बू देता है और स्कटिक और साइब बनाना भी बहुत बहुत असान है और कुछ टूल्स चाहिए होते हैं आपको इसको लगाने के लिए प्रूस्चीAls चेहरं हार को ठूल्स अक्नकिजस में को बता देता हूं किज एपट टूल्स क्या है स्पहल प्रष्ट पेו करहें देचिक औरares देचिंद में आपको देडिग्विट व्हथ लौद और दे बतार हो हुआ गष्ट देम केशन हैंड डिजर्वल्स होगी और हम कटिंग से लगाना शीखेंगे किंग से लगाना बहुत असान होता है को कहीं मिल राएगा मासूस का पौदा मासाब कटिंग लेले बना ले पिर वीडियो देखके उसके बाद आप उसको प्लाइंट कर सकते हैं जैसे जैसे मैं बताता जाता ह हो और यह बहुत इजी होता है और साथ ही साथ में मैं बताओं जैसे मैं आपको पहले गपारा हूं कि से खुशबू ख़च अच्छी होती है और से खुशबू यह को बहुत पसंद भी है आपको इस पसंद आईगी मैं उम्मीद करता हूं और आजका युनियों हम इनी पे कर दो कर दो